Keeda education हमें आपका स्वागत है। मैं हूं गौरव सैनी। आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे जो नया transfer module आने वाला है उसके ऊपर। इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाई थी। अब काफ़ी जो लोग हैं वो Application अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन ट्रांसफ़र का अभी ऑप्शन आ नहीं रहा है, तो इसलिए वो परेशान है। अब उन्होंने देखा नहीं कि मैंने इससे पहले भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ कि नया मॉड्यूल आने वाला है, इस वजह से ही ये सब चेंज जो चेंजेस हैं वो आ रहे हैं। देखते हैं, जैसे कि देखो ई एस एस के अंदर जाके देखो यहाँ पे ट्रांसफ़र का आ रहा है। ट्रांसफ़र का ये हमारे लिए नहीं है, हमारा ऑप्शन नीचे खुलेगा, ई एस एस में ही खुलेगा। अब यहाँ पे ओन रिक्वेस्ट की अगर मैं Application अप्लाई करने के लिए देखता हूँ तो यहाँ पे अपने पास ऑप्शन नहीं आ रहा है। Type of transfer inter division ही आ रहा है, और इसके अंदर भी मैं सेलेक्ट करूँगा तो आगे कुछ भी ऑप्शन आ नहीं रहा है। तो अभी फ़िलहाल कोई भी आ, कोई रिक्वेस्ट लग नहीं रही है। तो क्या ये transfer module बंद हो गया है या फिर नया आने वाला है? तो ये काफ़ी सवाल जो है वो कर्मचारियों के मन में है। तो आइए, मैंने इससे पहले भी आपको जो पुराना ट्रांसफ़र मोड, नया transfer module में क्या आने वाला था वो सारी चीज़ें मैंने आपको दिखाई थी। दिखाते हैं आपको जो नया transfer module जो आने वाला है वो कैसा है। तो दोस्तों ये अपना डैशबोर्ड खुल गया है। यहाँ पे देखो ई एस एस के अंदर ही हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा नीचे, ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस, ऐसा ऑप्शन अभी आपके पास आएगा, दो चार दिन में शायद आ जाए। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है Indian railway request transfer I R T, then inter railway mutual transfer, inter divisional, one way bottom seniority, then within division का पहले नहीं था। अगर आप अप्लाई करते हैं अपने डिवीजन के अंदर ही, जैसे STATION MASTER, मास्टर होते हैं एंड उन्हें प्रायोरिटी लगानी है दूसरे स्टेशन की, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ऑप्शन आपके पास आ जाएंगे one two three option, and यहाँ पे आप सबमिट कर देंगे, जो भी स्टेशन के नाम है वो यहाँ पे आ जाएंगे। ठीक है, तो ये ऑप्शन भी अब नया उसके अंदर आने वाला है। एंड जो Application है मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे अगर सपोज मुझे लगानी है इंटर रेलवे की, अगर मुझे रिक्वेस्ट लगानी है तो एक बार मैं वो ऑप्शन और आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि वहाँ कैसे विंडो दिखती है। तो यहाँ मैं अप्लाई करूँगा। देखो सबसे पहले तो मैंने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर भी आपको एक बात बताई थी कि आपको जो फ़ोटो और सिग्नेचर है ये दोनों चीज़ें अपडेट करनी है अगर आपको ट्रांसफ़र लगाना है तो। पहले क्या था कि आप फ़ोटो और साइन डाल देते थे, then वो Application आगे प्रोसेस हो जाती थी, लेकिन अब आपको पहले फ़ोटो और साइन वेरीफाई कराने हैं। ठीक है, तो जो ये इतना जो ड्यूरेशन आपको बीच में मिल रहा है भाई, जब तक आपको ऑप्शन नहीं आता ट्रांसफ़र टैब का, तो इतने आप अपनी फ़ोटो और साइन दोनों अपडेट करा लीजिए। जैसे कि मैंने अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों अपडेट करा लिए हैं, तो मैं अब रिक्वेस्ट लगा सकता हूँ, नहीं तो आप लगा ही नहीं पाएंगे। यानी प्रायोरिटी किस तरीके से सेट होगी अगर आप लगा नहीं पाएंगे तो आप तो काफ़ी नीचे रह जाएंगे। तो इसलिए अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर पहले ही आप अपडेट करा लीजिए। ठीक है, एंड यहाँ पे आपकी सारी डिटेल्स दिखेंगी। इंटरनेट काफ़ी स्लो चल रहा है, इस वजह से अभी चीज़ें दिख नहीं रही हैं। देखो यहाँ पे आप जोन सेलेक्ट कर पाएंगे, जैसे कि अब मैं लगा देता हूँ जो एन ई आर मैंने सेलेक्ट कर लिया, प्राइमरी यूनिट्स वहाँ पे कहाँ पे लगाना है, डिपार्टमेंट कौन सा है, सब डिपार्टमेंट, ये सारी चीज़ें यहाँ पे हो जाएंगी। एंड इनकमिंग प्रायोरिटी नंबर, इसमें क्या है, पहले भी मैंने आपको बताया था पिछली अपनी वीडियो के अंदर कि अब पहले प्रायोरिटी रजिस्टर होगी। पहले क्या है, अपनी आपकी जो प्रायोरिटी थी वो रजिस्टर नहीं होती थी। अगर आ, किसी ने भी अगर ऑफिसर ने रिक्वेस्ट आपकी कैंसिल कर दी है तो फिर वो सारी प्रायोरिटी थी वो ख़राब हो जाती थी इस वजह से। अब ऐसे अब ऐसा नहीं होगा। अब ऑफिसर के पास में ऑप्शन रहेगा कि रिजेक्टेड वो रिजेक्ट करेगा लेकिन प्रायोरिटी मेंटेन रहेगी, ठीक है। एक ऐसा ऑप्शन इसके अंदर आएगा नया ट्रांसफर मॉड्यूल के अंदर। अगर ऑफिसर रिजेक्ट भी कर देता है तो वापस घूम के वहीं पे ही आपकी उसी लाइन में आप जाके खड़े हो जाएंगे। और ऑफिसर क्या है वो प्रायोरिटी ब्रीच नहीं कर सकता। ऐसा नहीं है कि किसी चौथे नंबर की उस, उसने फाइल प्रोसेस कर दी तो उसमें क्या है उसको आउट ऑफ टर्न रीज़न देना पड़ेगा क्यों वो फाइल प्रोसेस कर रहा है, उसका उसके डॉक्यूमेंट्स उसके अंदर लगे होंगे एंड उसको रीज़न देना पड़ेगा पर्टिकुलर। तो इसलिए प्रायोरिटी ब्रीच भी नहीं होगी एंड प्रायोरिटी मेंटेन भी रहेगी। तो इसके अंदर जो ये ऑप्शन आ रहा है ना गेट इनकमिंग प्रायोरिटी नंबर, तो इसके अंदर क्या है प्रायोरिटी का आपका जो नंबर आएगा। कल या परसों के अंदर मैं एक पूरा प्रोसेस आपको दिखाऊंगा कि फाइल कैसे मूव हो गई, कि भाई कैसे एपीओ के पास में जाएगी, एपीओ से कैसे निकलेगी। तो ये पूरा प्रोसेस हम देखेंगे कि कैसे फाइल अपनी मूव होगी। डीलिंग क्लर्क से आप लगाएंगे, डीलिंग क्लर्क के पास में जाएगी, देन उसके बाद में एपीओ के पास में, आपके ब्रांच ऑफिसर के पास में, देन डीआरएम के पास में, एंड वहाँ से फाइल निकल जाएगी। तो इतना प्रोसेस हम देखेंगे, डीआरएम तक का प्रोसेस देखेंगे कि कैसे फाइल हमारी HRMS मॉड्यूल के अंदर मूव होगी। वो एक दो दिन में मैं वीडियो लाने की कोशिश कर, करता हूँ। बाकी इस वीडियो के अंदर हमने सारी चीज़ें देख ली हैं कि नया जो है वो अपडेट ऐसा नहीं है कि जो ट्रांसफर मॉड्यूल वो बंद हो गया। अब इसके अंदर क्या इंप्रूवमेंट होने वाले हैं, बहुत अच्छे अच्छे इंप्रूवमेंट है कि अगर प्रायोरिटी मिल जाएगी तो बहुत बढ़िया हो जाएगा। इससे क्या है प्रायोरिटी ब्रीच नहीं होगी। अगर आपकी कोई ऑफिसर है जो रिक्वेस्ट अगर कैंसिल कर देता है तो वो आप दोबारा वहीं पे जाके खड़े हो जाएंगे। एंड काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन इसके अंदर आपको मिलेंगे और भी वो आपको आने वाली वीडियोज़ के अंदर मिलते रहेंगे जो ट्रांसफर मॉड्यूल से रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं। ठीक है दोस्तों, तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा आप करें share and please like share and subscribe our channel Study Keeda. Thank you दोस्तों, बाय बाय।